नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज से हम Mission 100 सीरीज़ को स्टार्ट करने वाले हैं, जिसके अंदर हमारा टारगेट रहेगा कि भाई साहब कंसेप्ट को एकदम तह तक हम समझ लें और बिल्कुल हमारी एग्जाम में फुल ऑन फुल मार्क्स हम लाए। तो आज हम फर्स्ट चैप्टर को यहाँ पर देखेंगे जो कि है अपने पास management of sporting events, और बहुत ही कमाल धमाल तरीके से और शॉर्ट कंसाइज वे में मैंने आपको ये वाला चैप्टर समझाया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो को। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने Mission 100 सीरीज़ को और यूनिट 1 को हम देखने वाले हैं, जिसका नाम है management of sporting events. अगर हम एक बार Syllabus को देखें तो टोटल 10 यूनिट है और Physical Education का Syllabus सबसे सिंपल Syllabus है आपके कंप्लीट Class 12th board के अंदर। Then आगे हम बढ़ते हैं तो अगर आप पेपर पैटर्न देखते हैं तो 5 सेक्शंस में आपका पेपर डिवाइड रहेगा, जिसमें सेक्शन ए रहेगा 1 मार्क का और टोटल 18 एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे। फिर उसके बाद 2 मार्क, 3 मार्क, 4 मार्क और 5 मार्क के क्वेश्चंस रहेंगे और जिसमें से जो सेक्शन डी रहेगा उसमें आपके केस स्टडीज़ आएंगी। आगे हम बढ़ते हैं और यूनिट कंटेंट्स हम देखते हैं तो टोटल 5 पार्ट्स में हमें इस वाले पर्टिकुलर चैप्टर को देखना है। तो पहला पार्ट हम देखते हैं जिसमें है function of sports event management, है ना। तो जब भी किसी भी स्पोर्ट्स के इवेंट को कंडक्ट किया जाता है तो कैसे उसको मैनेज किया जाएगा, ये हमें यहाँ पर पढ़ना है। अब इसमें हमें पांच पाँचें बातें पढ़नी रहती है और एग्जाम में क्या आता है, सीधा मैं हिट the bull's आई करूंगा यहाँ पर, है ना। तो एग्जाम में आपसे सीधे इन पांच में से किसी की भी डेफिनेशन पूछी जा सकती है। तो ये पांच टॉपिक है अपने पास, planning, organising, staffing, directing and controlling. इसकी एक याद करने की शॉर्ट ट्रिक है पोस्ट को, है ना। तो post, P O S D C O, post को, तो पी से आ जाएगा अपने पास planning, organising, staffing, directing and controlling. क्या क्या होता है देख लेते हैं। तो सबसे पहले यार अगर आपको किसी भी स्पोर्ट इवेंट को ऑर्गेनाइज करना है तो आपको उसकी Planning करनी पड़ेगी। तो एज it is ये की डेफिनेशन आप याद कर लेना, 2 मार्क में अगर आती है तो आप ये लिख के आ जाओगे, पूरे मार्क्स मिलेंगे। मैं आपको बताता हुआ चलूँगा कि कैसे एग्जाम में आंसर्स लिखना है, ठीक है। बहुत ही कमाल की वाली सीरीज़ रहेगी। तो Planning एक प्रकार की इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, मतलब दिमाग का इस्तेमाल करना है। Then उसके बाद आप एडवांस में चीज़ों को सोचते हैं, गोल्स को सेट करते हैं और स्ट्रेटजीज बनाते हैं ताकि आप उन गोल्स को अचीव कर पाएँ। तो यही होती है Planning. तो ये क्या डेफिनेशन आपको लिखनी है। अगर ये क्वेश्चन 2 मार्क में आता है तो यहाँ तक आप छोड़ सकते हो। अगर ये क्वेश्चन 3 मार्क में आता है तो फिर आपको उसमें ऑब्जेक्टिव्स भी पूछे जाएंगे और नहीं पूछे जाते तो आपको लिखने पड़ेंगे। तो ये 5 ऑब्जेक्टिव है, या ना, एकदम याद नहीं करना है रट्टू तोते की तरह, बस थोड़ा सा समझ लेना कि अगर आप Planning करोगे तो क्या-क्या होगा, तो आपके एक्टिविटीज़ के ऊपर आपका कंट्रोल रहेगा। सेकंड है कि आप अगर कोई टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज करवा रहे हो तो उसके ऊपर भी आपका कंट्रोल रहेगा, कोई ऐसी out of the box situation एकदम से नहीं आएंगी। Then उसके बाद मिस्टेक्स की चांसेस कम हो जाएंगी क्योंकि चीज़ें पहले से ही प्लान्ड है। Then उसके बाद चौथा है कि आप यहाँ पर से प्रॉपर कोऑर्डिनेट कर पाओगे चीज़ों को और आपके टूर्नामेंट के सक्सेस होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और लास्ट है कि इससे इनोवेटिव आइडियाज़ प्रमोट होंगे, क्योंकि अगर आप पहले से ही चीज़ों को सोचते हो तो आप 3 बातें ज़्यादा ही सोचते हो, है ना। तो आप एकदम इनोवेटिव आइडिया से अपने इवेंट को कंडक्ट करवा पाएंगे।
Then आगे हम बढ़ते हैं, सेकंड है Organising. नाम में ही छुपा हुआ है कि जितने भी डिस्ट्रीब्यूट आपके रिसोर्सेज हैं उनको आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब जैसे आप टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करवा रहे हो तो क्या-क्या रिसोर्स हैं आपके, आपके रिसर्च हो जाएंगे, आपके बजट है ना, then उसके बाद कि कैसे आपको वेरियस Committees बनानी है, किस किस तरीके से टूर्नामेंट करवाना है, कौन कौन सी आपके पास मैन पावर है, तो वो सारे आपके रिसोर्सेज हैं। तो बेसिकली Organising में क्या होता है कि हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं रिसोर्सेज को, पर्सनल जो भी हैं, जो काम करने वाले लोग हैं उनको ऑर्गेनाइज किया जाता है ताकि वो अपने गोल्स को अचीव कर पाए और at the end of the day tournament आपका सक्सेसफुल रहे। तो ये होती है Organising. ऐसी कैसी डेफिनेशन याद रख लेना। और अगर इसके भी ऑब्जेक्टिव पूछे तो आपको वही जो Planning में हमने पढ़े ना वही सभी के ऑब्जेक्टिव्स है, है ना। तो अगर तीन मार्क्स में आता है इंडिविजुअली Organising तो वही वाले ऑब्जेक्टिव्स लिखने हैं। Then Staffing क्या होती है, तो Staffing का मतलब है कि जो भी आपकी की पोजीशंस हैं, है ना, जैसे आप एक हायरार्की बनाएंगे कि यार सबसे ऊपर डायरेक्टर ये है, फिर उसके बाद ये कोऑर्डिनेटर है, ये वॉलंटियर है, तो उस हायरार्की के अंदर आप की पोजीशंस को आइडेंटिफाई करेंगे कि ये ये हमारी की पोजीशंस हैं। Then उसके बाद प्रॉपर टैलेंट को आप उसके लिए रिक्रूट करोगे, है ना। जैसे अगर किसी को आप डायरेक्टर बना रहे हो तो आप चाहेंगे कि उसके पास अथॉरिटी हो, उसके पास नॉलेज हो, एक्सपीरियंस हो, है ना। और वॉलंटियर आप सोचोगे कि ठीक है भाई सब एरा गेरा भी चलेगा, बस उसको तो सीनियर्स के ऑर्डर्स को ही फॉलो करना है। तो प्रॉपर टैलेंट को प्रॉपर जगह पर लगाना वो होता है Staffing. As it is definition याद कर लेना, दो मार्क में। ऑब्जेक्टिव पूछे तो सेम Planning वाले ही हैं। आगे हम बढ़ते हैं, डायरेक्टिंग में क्या होता है, तो डायरेक्टिंग अब आ जाती है भाई साहब लीडरशिप क्वालिटी का यहाँ पर रोल आएगा। तो डायरेक्टिंग में क्या करेगा, एक लीडर जो रहेगा अपने जितने भी स्टाफ हैं, जो उनके जूनियर्स हैं, उनको वो कोऑर्डिनेट करवाएगा उनके साथ, है ना, कंट्रोल करेगा उनको और उनको वो सुपरवाइज करेगा कि भाई साहब आप अपना काम सही से कर रहे हो फिर नहीं कर रहे हो। तो इसी को बोलते हैं directing. As it is definition याद रखना है। नेक्स्ट आता है Controlling. तो Controlling में क्या होता है, बेसिकली इसमें लीडर्स हर एक प्रोसेस को अब यहाँ पर कंट्रोल करते हैं, वो कुछ स्टैंडर्ड्स को फॉर्मुलेट करते हैं कि ये हमारे मापदंड हैं और फिर उन स्टैंडर्ड से अभी जो एक्चुअल प्रोसेस है उसको कंपेयर किया जाता है। अगर कोई विसंगति पाई जाती है, है ना, कोई डिस्क्रिपेंसी पाई जाती है, तो फिर उसको इम्प्रूव किया जाता है। तो ये होता है अपने पास Controlling. तो post को इस तरह से याद रखना है। यहाँ से वन मार्क का क्वेश्चन है ना, एमसीक्यू में तो ये डेफिनेशन से ही बनेगा। टू मार्क्स में सीधा आपसे डेफिनेशन पूछी जा सकती है या किसी के भी ऑब्जेक्टिव्स पूछे जा सकते हैं। थ्री मार्क्स में जनरली वो क्या करेगा, जैसे Controlling पूछ रहा है तो उसके साथ ऑब्जेक्टिव भी पूछेगा। फोर मार्क में केस स्टडी यहाँ से बहुत मुश्किल है बनना, और जो फाइव मार्क्स है उसमें आपसे सारे एक साथ पूछ सकता है कि पांचों के बारे में आप थोड़ा-थोड़ा बताओ, तो उनकी डेफिनेशन याद कर लोगे। ये टॉपिक यहीं पर आपका समाप्त है, ठीक है। बढ़ते फिर हम आगे और नेक्स्ट आ जाती है वेरियस कमेटी और उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो देखो कमेटी क्या होती है, बहुत सारे हम जो हमारा मेन काम रहता है उसको बहुत सारे सब पार्ट्स में हम डिवाइड कर देते हैं और कुछ-कुछ लोगों को उस काम को करने के लिए लगा देते हैं, तो इसी को हम कमेटी बोलते हैं। अब दो दो लाइन याद रखना है, यहाँ से भी दो मार्क का क्वेश्चन बनेगा, उससे ज़्यादा शायद ही बने। तो टेक्निकल कमेटी क्या होती है, ये एक ऐसी कमेटी है जो कि वेरियस ऑफिशियल्स को सिलेक्ट करती है, जैसे जजेस कौन रहेंगे, अंपायर कौन रहेंगे, स्टार्टर्स कौन रहेंगे, रेफरी कौन रहेंगे, तो उसको यहाँ पर सिलेक्ट किया जाता है।
नेक्स्ट आती है ट्रांसपोर्ट कमेटी, खिलाड़ी को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना। रिसेप्शन कमेटी, लॉजिंग कमेटी क्या करेगी, खिलाड़ियों का वेलकम करना, गेस्ट का वेलकम करना, स्पेक्टेटर्स का वेलकम करना। देन बोर्डिंग कमेटी क्या करेगी, खिलाड़ियों को अकोमोडेशंस प्रोवाइड करवाना, है ना, कौन सी होटल में वो रहेंगे। ग्राउंड एंड इक्विपमेंट कमेटी, एक तो इक्विपमेंट्स को अरेंज करना और ग्राउंड को मेंटेन करना जिस पे मैच होने वाला है। Then medical first aid committee, किसी को चोट लग जाती है तो medical first aid committee assistance provide करेगी। प्रोटेस्ट कमेटी क्या करेगी, अगर मैच से रिलेटेड कोई प्रोटेस्ट होता है तो उसको हैंडल करने का काम प्रोटेस्ट कमेटी करेगी। मार्केटिंग कमेटी का काम है भाई साहब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराना और पूरे इवेंट को एडवर्टाइज करना, प्रिंट मीडिया के साथ मिलकर काम करना। देन इसके बाद फाइनेंस कमेटी का काम है बजट बनाना और डिफरेंट डिफरेंट परचेजेस और ये चीज़ें करना। रिफ्रेशमेंट कमेटी का काम क्या रहता है, स्पेक्टेटर्स, प्लेयर्स, इन सभी को रिफ्रेशमेंट प्रोवाइड करवाना। देन इसके बाद आगे बढ़ते हैं अपन, टूर्नामेंट्स क्या होता है। तो टूर्नामेंट बेसिकली एक प्रकार का सीरीज ऑफ कॉन्टेस्ट होता है, इसमें बहुत सारे इंडिविजुअल मैचेस होते हैं और बहुत सारी टीम्स कम्पीट करती है और जो टीम फाइनल राउंड को जीतती है उसको विनर डिक्लेयर किया जाता है। टूर्नामेंट तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है नॉकआउट टूर्नामेंट। नॉकआउट टूर्नामेंट में भाव का कंसेप्ट लगता है, पहली फुर्सत में निकल, तो टीम्स मैच खेलती है। जैसे ही एक टीम ने दूसरी टीम के साथ मैच खेला और एक टीम हार गई तो जैसे ही टीम हारेगी वो टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। तो इसका कंसेप्ट यही है। क्यों अब नॉकआउट टूर्नामेंट करते हैं? ताकि भाई साहब पैसे बचें। अगर बहुत सारी टीमें आ जाएंगी तो हम उनका नॉकआउट करवा देंगे। नॉकआउट करवाएंगे तो भाई साहब जैसी टीम एक मैच हारेगी बाहर, एक मैच हारेगी बाहर, तो इस तरह से जल्दी जल्दी हम टीमों को छांट पाएंगे। देन लीग टूर्नामेंट दो प्रकार की होती है, single league, double league. Single league मतलब हर एक टीम दूसरी जितनी भी टीम है उन सभी के साथ एक एक बार तो मैच खेलेगी खेलेगी। डबल लीग में क्या होगा, हर एक टीम दूसरी टीम के साथ दो दो बार मैच खेलेगी, जैसे आईपीएल में होता है, है ना, सीएसके और आरसीबी का मैच दो दो बार होएगा, तो दो दो बार मैच होता है तो उसको बोलते हैं डबल लीग। देन इसके बाद आगे बढ़ते हैं कॉम्बिनेशन, है ना, ये कॉम्बो ऑफर है। किस किस का कॉम्बो ऑफर है? ये कॉम्बो ऑफर है नॉकआउट और लीग का। तो एग्जाम्पल के तौर पे चार तरह के ये भी होते हैं, है ना, नॉकआउट कम नॉकआउट, मतलब पहला स्टेज जो है गेम का वो नॉकआउट से हो रहा है, फिर उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेज है वो भी नॉकआउट से हो रहा है। जैसे इसका एग्जाम्पल हम क्रिकेट या फुटबॉल में ले सकते हैं। आपने सुना होगा एक लीग स्टेज होता है, है ना, तो पहले स्टेज में हर एक टीम दूसरी टीम के साथ खेलती है। फिर एक होता है क्वालिफायर स्टेज जिसमें फिर वो फाइनल, सेमीफाइनल वो सब होता है। तो अगर दोनों ही नॉकआउट से खेल लिए जाए तो होता है नॉकआउट कम नॉकआउट। लीग कम लीग में क्या होता है, दोनों लीग से खेल लिए जाए। देन नॉकआउट कम लीग मतलब पहले बहुत सारी टीम आ गई तो एक बार नॉकआउट कर लिया फिर उनका लीग करवा दिया। और लीग कम नॉकआउट जो जनरली होता है अपने वर्ल्ड कप, आईपीएल, ये सब इसी फॉर्मेट पे खेले जाते हैं कि सबसे पहले लीग होती है, हर एक टीम दूसरी टीम के साथ खेलती है, फेयर मौका उनको दिया जाता है, भाई साहब क्या पॉइंट्स टेबल में ऊपर आ जाओ, फिर उसके बाद उनका किया जाता है नॉकआउट, है ना। फाइनल में थोड़ा ना बार बार मौका देंगे, एक बार हार गए तो जो हारा वो हारा, <laughs> जो जीता फाइनल जीत गया। देन इसके बाद Seeding अ टीम क्या होता है, तो देखो Seeding एक प्रकार की सॉर्टिंग है। जैसे हम बचपन में करते थे ना, वो जेम्स का पैकेट लाते थे, उसमें से लाल लाल अलग, पिंक पिंक अलग, <laughs> वॉयलेट अलग, तो उसी को बोलते हैं सॉर्टिंग। तो Seeding में भी यही करते हैं कि हम क्या करते हैं, पक्की पक्की टीम को सॉर्ट कर देते हैं। तो इस तरह से सॉर्टिंग की जाती है, इस तरह से उनको जमाया जाता है कि जो स्ट्रॉन्गर टीम्स है उनका मुकाबला शुरू में ही ना हो जाए, है ना। जैसे नॉकआउट टूर्नामेंट है, शुरू शुरू में स्ट्रॉन्गर टीम्स भिड़ गई तो लास्ट लास्ट में भाई साहब कौन फाइनल देखने जाएगा, है ना, कच्ची टीमों का। तो इसलिए सॉर्टिंग की जाती है। अब इसके लिए एक pre रिक्विजिट है, एक रिक्वायरमेंट है कि आपको पहले से पता होना चाहिए कि कौन स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन वीक टीम है, तभी आप क्या कर पाओगे, Seeding कर पाओगे। एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे ये चार टीम है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड, जिम्बाब्वे। अब इसमें क्या है, पहले राउंड में मैच किया जा रहा है देखो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का, जो कि बहुत पक्की टीम है। दूसरे मतलब और सेकंड मैच हो रहा है आयरलैंड और जिम्बाब्वे का। तो भाई साहब अब इसमें क्या होगा, जैसे ऊपर से इंडिया जीती, नीचे से आयरलैंड जीती, तो फाइनल में इंडिया और आयरलैंड का फाइनल होगा। सभी को पता है भाई साहब इंडिया यूँ ही जीत जाएगी, तो कौन फाइनल की टिकट लेगा, और एडवर्टाइजर्स भी यहाँ पर नहीं आएँगे ऐड देने, तो इसलिए फिर क्या हो जाएगा, दिक्कत आ जाएगी और व्यूअरशिप बिल्कुल नहीं आएगी, गेम में मज़ा नहीं रहेगा। तो यहाँ पर Seeding की जाएगी। हमें पता है भाई साहब ऑस्ट्रेलिया इंडिया इंपॉर्टेंट टीम है और दोनों बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम्स है, तो इन दोनों को अलग अलग ग्रुप में रख दो, है ना। ऊपर एक बार मैच करवा दो जिम्बाब्वे का, नीचे करा दो आयरलैंड का। अब अगर जिम्बाब्वे बहुत ही अच्छा खेली तो ठीक है, वरना इंडिया इधर जीत जाएगी, इधर ऑस्ट्रेलिया जीत जाएगी, फाइनल होगा भाई साहब इंडिया ऑस्ट्रेलिया, जो हुआ भी था। यहाँ पर हम जिताते हैं इंडिया को, है ना, असल वर्ल्ड कप में तो ऑस्ट्रेलिया जीत गई थी। तो इसे बोलते हैं Seeding. तो बेसिकली सॉर्टिंग की जाती है, है ना, इसका कोई फॉर्मूला नहीं होता है और इसमें ऐसा कोई बहुत फिक्स्ड मेथड नहीं होता है। सॉर्टिंग में बस pre रिक्विजिट याद रखना, उसकी डेफिनेशन याद रखना और ये एग्जाम्पल याद रखना। तो भाई साहब पाँच नंबर का क्वेश्चन आप डील कर लोगे, अपने को कोई बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट इसमें नहीं बनना है। आगे अपन बढ़ते हैं बाय। बाय क्या होता है, तो देखो बाय एक तरह का ऐसा मेथड है जिससे हम किसी भी टीम को एडवांटेज दे पाते हैं, और ये एडवांटेज क्या है कि उसको फर्स्ट राउंड में खेलना ही नहीं पड़ता। एग्जाम्पल के तौर पे जेई मेंस, जेई एडवांस, उसके बाद आईआईटी कॉलेज, है ना। तो आपको अगर कोई बाय दे तो बाय देगा तो क्या बोलेगा कि जा भाई तेरे को जेई का जो मेंस वाला एग्जाम है वो नहीं देना, सीधे एडवांस में बैठना है। तो ये क्या हो गया, एक प्रकार का एडवांटेज हो गया कि दूसरी टीम को तो, दूसरे जो बच्चे उनको तो वो देना पड़ेगा मेन, और बाकी आपको सीधा एडवांस देने का मौका मिल रहा है। तो यही होता है बाय, ठीक है। तो एग्जाम किया जाता है कुछ टीम को फर्स्ट राउंड में नहीं खेलना, सीधा आगे वाले राउंड में खेला जा सकता है। अब बाय निकालने का बस फॉर्मूला याद रखना, कई बार हो सकता है सीधा दो नंबर में आपसे फॉर्मूला ही पूछ ले, या एमसीक्यू में तो आपसे फिर बाय निकालने के लिए बोलेगा, ना, ना, फॉर्मूला याद रखना, next higher power of two minus number of team. कैसे निकालना है इसका मेथड मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। तीन सिंपल स्टेप है, है ना, आपको शायद ही कहीं इंटरनेट पे तीन सिंपल स्टेप्स मिलेगी। पहली स्टेप है नंबर ऑफ टीम कितनी है वो पता करो। जैसे अगर नंबर ऑफ टीम फाइव है तो एन की वैल्यू हो जाएगी फाइव।
Then उसके बाद next higher power of two निकालो, तो फाइव के बाद नेक्स्ट नंबर कौन सा आ रहा है, तो यहाँ पर मैंने पाँच पावर लिख रखी है, है ना, टू की पावर जीरो वन टू थ्री। तो अगर आप टू की पावर टू और टू की पावर थ्री के बीच में देखोगे, है ना, फोर और एट के बीच में फाइव आता है, तो इसका मतलब फाइव की नेक्स्ट हायर पावर क्या हो गई, टू की पावर थ्री, that is eight. तो अब थर्ड स्टेप में अपने को क्या करना है, टू की पावर थ्री मतलब एट में से फाइव को घटाना है, तो अपना आंसर आ जाएगा, मतलब तीन बाय आपको यहाँ पर अलॉट करनी है। कैसे बाय अलॉट की जाती है तो उसका ये टेबल आपको ध्यान रखनी है। फर्स्ट बाय आप अलॉट करते हो किसको, एकदम से last team of the lower half, upper half lower half, दो हाफ में हम टीम को डिवाइड करते हैं। तो जो लोअर हाफ की लास्ट टीम रहेगी उसको हम बाय अलॉट कर देंगे पहली वाली। सेकंड बाय हम अलॉट करेंगे, अब हम अपर हाफ में आएंगे और अपर हाफ की फर्स्ट टीम को सेकंड बाय अलॉट कर देंगे। सिमिलरली थर्ड बाय हम अलॉट करेंगे लोअर हाफ की फर्स्ट टीम को, और फोर्थ बाय हम अलॉट करेंगे अपर हाफ की लास्ट टीम को, है ना। एक दो बार आप अलॉट करके देखना आपको आ जाएगा, और दिक्कत आती है तो फिर आप इसका एक बार फुल वाला वीडियो देख लेना, है ना, ये तो शॉर्ट वाला वीडियो है। बढ़ते हम आगे, अब कैसे नॉकआउट Fixtures बनाए जाते हैं। तो देखो नॉकआउट Fixtures बनाना बहुत आसान है। सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ टीम्स कितनी पार्टिसिपेट कर रही है उसको आप देख लो, तो वो हो जाएगा अपना N. Then total number of matches का फॉर्मूला याद ही रख लेना, एन माइनस वन। जैसे अगर पांच टीम है तो नॉकआउट में सिर्फ चार मैच होंगे, है ना, N minus one, five minus one, four matches. Third step क्या करते हैं अपन, टोटल नंबर ऑफ राउंड्स निकालते हैं। तो ये कैसे निकालते हैं, जो next higher power of two रहती है, तो जिससे नंबर ऑफ टीम्स अपने पास फाइव है, तो फाइव के next higher power of two क्या हो गई, टू की पावर थ्री, है ना, एट। तो जो टू की पावर थ्री थी वो जो पावर वाला नंबर है वही आपका नंबर ऑफ राउंड्स रहेगा। जैसे इस केस में हो जाएगा अगर पांच टीम है तो तीन राउंड्स होंगे। इसको हम और डिटेल में आगे एग्जाम्पल्स के थ्रू देखेंगे। Then उसके बाद चौथा यहाँ पर अपने पास स्टेप है, उसमें हम नंबर ऑफ टीम्स को अपर ऑफ लोअर हाफ में डिवाइड करते हैं। इवन नंबर ऑफ टीम से तो भाई साहब आपकी जीवन बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि जैसे सोलह टीम है तो आठ टीम अपर हाफ में, आठ टीम लोअर हाफ में। लेकिन भाई साहब अगर ऑड नंबर ऑफ टीम्स हैं तो आपको ऊपर वाले हाफ में एक टीम ज़्यादा रखनी है। जैसे अगर total number of teams nine है तो ऊपर वाले हाफ में आप रखोगे पांच टीम और नीचे वाले हाफ में आप रखोगे चार टीम ना। इसका एक बेसिक सा फॉर्मूला भी अगर आप याद रखो, number of teams in upper half N plus one divide by two, और लोअर हाफ में क्या हो जाएगा N minus one divide by two. <clears throat> एक आध दो बार सॉल्व करके देखना। जैसे आप मुझे बताओ अगर सोलह सोलह टीम का तो मैंने बता दिया, अगर सत्रह टीम होगी तो अपर हाफ में कितने टीम्स आप डालोगे और लोअर हाफ में कितने डालोगे, कमेंट्स में बताइएगा। आगे बढ़ते हैं अपन। Then इसके बाद बाय हमें लोकेट करनी है, है ना। बाय कैसे कैलकुलेट करनी है वो हमने सीख लिया आगे, और कैसे अलॉट करनी है वो भी मैंने आपको बता दिया था कि पहली बाय आपको कहाँ देना है, लोअर हाफ की लास्ट टीम को, है ना। तो वो वाला प्रोसेस हम फॉलो करेंगे। सीधा हम एक क्वेश्चन ही देख लेते हैं, जैसे सेवनटीन टीम है ना, आपको जो मैंने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर भी मिल जाएगा। सबसे पहले नंबर ऑफ टीम्स हमने देखा सेवनटीन, मैचेस कितने हो जाएंगे N minus one sixteen. Upper half में कितनी टीम, एक ज़्यादा देनी है तो नाइन, और लोअर हाफ में एट। फॉर्मूला से भी आप निकाल सकते हो।
नंबर ऑफ बाइज, अब बाइज कैसे कैलकुलेट करते हैं, सेवनटीन, सेवनटीन के बाद नेक्स्ट हायर पावर ऑफ टू क्या आएगा, तो सिक्सटीन और थर्टी टू है ना, तो मतलब टू की पावर फाइव, तो थर्टी टू आएगा। तो हमें थर्टी टू में से सेवनटीन को माइनस करना है तो आंसर आएगा फिफ्टीन। अब number of byes in upper half का फॉर्मूला याद रख लेना, बिल्कुल उसका उल्टा होता है जो हमने अभी आगे पढ़ा था, है ना। लोअर हाफ अपर हाफ का जो फॉर्मूला पढ़ा था ना उसका उल्टा होता है। अब की बार हम अपर हाफ में एक बाय कम देंगे अगर ऑड बाइज है तो, है ना। तो जैसे फिफ्टीन ऑड नंबर ऑफ बाइज है तो अब की बार ऊपर हम देंगे सात बाय और नीचे हम दे देंगे आठ बाइज, ठीक है। Then total number of rounds हमने देख ही लिया था कि जो भी टू की नेक्स्ट हायर पावर है उसका जो पावर वाला नंबर है वही हमारे नंबर ऑफ राउंड्स हो जाएंगे, है ना। हो सकता है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो, एक बार लिख के देखना, दो तीन एग्जाम्पल सॉल्व करना, बहुत ही आसानी से आ जाएगा। इससे टफ क्वेश्चंस नहीं आते, आसान क्वेश्चन से आते हैं। तो टू की हायर पावर फाइव, तो फाइव टोटल नंबर ऑफ राउंड्स हो जाएंगे। <clears throat> आगे हम बढ़ते हैं तो इस तरह से इसका फिक्चर बन जाएगा। सबसे पहले सत्रह की सत्रह टीम हमें एक साथ लिखनी है। अपर हाफ में नौ टीम, लोअर हाफ में आठ टीम, फिर बाय हमें लोकेट करेंगे सेम प्रोसेस से। अब जिनको बाय मिल गई है उनका फर्स्ट राउंड में मैच नहीं होगा। अब फर्स्ट राउंड में मैच किसका होगा, सिर्फ दो ही टीम बची है, ई और जी, तो इनका फर्स्ट राउंड में मैच होगा। आप किसी को भी जिता सकते हो, जैसे यहाँ पर मैंने ई को जिता रखा है, नहीं किसी भी टीम, क्योंकि एक विनर आपको चूज करना पड़ेगा, तो आप मन से किसी को भी कर सकते हो। फिर सेकेंड राउंड में अब सबका मैच होगा, ठीक है। तो यहाँ पर से जो जीता वो, और ऊपर से सारे मैच होते जाएंगे लाइन से। तो इस तरह से आपको मैच करते जाना है, करते जाना है, और सब में आपको राउंड जरूर लिखना है ना। फर्स्ट राउंड तो ये बाय वाला, सेकेंड राउंड ये, third round, fourth round, fifth round. तो टोटल पांच राउंड यहाँ पर हो रहे हैं जो हमने कैलकुलेट भी किए थे फॉर्मूले से, और लास्ट में किसी को भी आपको विनर बनाना है। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना रहेगा। ये क्वेश्चन पाँच नंबर में आएगा। आगे हम बढ़ते हैं तो ये एक फॉर्मूला हैक शीट है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हो। अभी मैंने आपको जितने भी फॉर्मूले बताए ना उन सभी को मैंने एक जगह लिख दिया है आपके लिए, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। आगे हम बढ़ते हैं। अब लीग टूर्नामेंट क्या होता है, तो ये एक ऐसा टूर्नामेंट होता है जिसमें हर एक टीम दूसरी टीम के साथ खेलती है। दो तरीके से ये होते हैं, सिंगल लीग, डबल लीग। हर एक टीम दूसरी टीम के साथ एक बार खेले तो सिंगल लीग, दो बार खेले तो डबल लीग। आगे हम बढ़ते हैं। अब इसके Fixtures कैसे बनाए जाते हैं, तो देखो एक होता है Cyclic मेथड। तो Cyclic मेथड में क्या होता है, अगर नंबर ऑफ टीम्स इवन है तो आपको वन नंबर को फिक्स कर देना है लेफ्ट हैंड साइड और बाकी को गोल गोल घुमाना है। और नंबर ऑफ टीम्स अगर ऑड है तो आपको एक बाय को फिक्स करना है लेफ्ट हैंड साइड और बाकी को गोल गोल घुमाना है। फर्स्ट वाले मतलब जब इवन नंबर ऑफ टीम्स रहेगी तो नंबर ऑफ राउंड्स का फॉर्मूला रहेगा एन माइनस वन। सारे फॉर्मूलाज एक जगह लिख लेना, जैसे मैंने उसके तो लिख दिए सारे, है ना, नॉकआउट के लिख दिए, Cyclic का बस ये दो फॉर्मूला है तो उसको आप यहीं से याद रख लेना कि नंबर ऑफ राउंड्स कितने रहेंगे अगर नंबर ऑफ टीम्स इवन है, इवन है तो एन माइनस वन और ऑड है तो एन, ये मैंने लिख रखा है नीचे वाली लाइन में।
बढ़ते अब हम आगे और इसका मैं आपको बता देता हूँ लाइव डेमो है ना। तो लीग फिक्चर है, इवन नंबर ऑफ टीम्स है, तो वही पहली स्टेप है कि नंबर ऑफ टीम्स अपने पास फोर है। टोटल नंबर ऑफ मैचेस का फॉर्मूला आप याद ही रख लेना यहाँ पर n into n minus one by two, ठीक है। सिंगल लीग टूर्नामेंट का फॉर्मूला है। डबल लीग में क्या होगा, नीचे से टू हट जाएगा, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला हो जाएगा n into n minus one. तो यहाँ पर number of total number of matches क्या हो जाएंगे, n into n minus one by two. तो फॉर्मूले में अगर आप एन की वैल्यू फोर रखोगे तो सिक्स आंसर आ जाएगा। टोटल नंबर ऑफ राउंड्स का फॉर्मूला हमने पढ़ा ही था, अगर इवन नंबर ऑफ टीम्स है तो एन माइनस वन, तो तीन राउंड होंगे। अब देखते कैसे होगा। देखो सबसे पहले मैंने बोला था वन को फिक्स कर देना है, तो वन को हमने ऊपर साइड में फिक्स कर दिया लेफ्ट हैंड कॉर्नर में। बाकी टीम को आपको कैसे भी लिख सकते हो, जैसे यहाँ पर मैंने लिख रखा है टू थ्री फोर। अब क्या होगा, फर्स्ट राउंड में मैच होगा वन और फोर का, और टू और थ्री का, इन दोनों का मैच हुआ। सेकेंड राउंड बनाने के लिए आपको क्या करना है, इसको गोल गोल घुमाना है। फोर आ जाएगा टू की जगह, टू आ जाएगा थ्री की जगह और थ्री चला जाएगा फोर की जगह। तो देखो सेकंड राउंड में ये हुआ है। थर्ड राउंड में भी इस तरह से सर्कल घुमाना है। अब अगर आप थर्ड के बाद सर्कल घुमाने की कोशिश करोगे तो वापस जो राउंड वन में आपका सिनेरियो बैठा था वैसा का वैसा ही बैठ जाएगा। तो इस तरह से देखो आप नंबर ऑफ मैचेस भी यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच छः, छः मैचेस यहाँ पर से हो रहे हैं, है ना। तो सारा आपका क्रॉस चेक भी हो जाएगा लास्ट में। सेम अगर आपको फाइव टीम्स का आ जाए, ऑड नंबर ऑफ टीम्स है, तो नंबर ऑफ मैचेस का फॉर्मूला सेम है, लेकिन नंबर ऑफ राउंड्स का फॉर्मूला हमने पढ़ा था एन, तो जितनी टीम उतने ही राउंड्स होंगे यहाँ पे। अब हमने देखा था क्या कि बाय को हमें फिक्स करना है, तो हमने देखो यहाँ पर बाय को फिक्स कर दिया लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे और one two three four five को हमें ऐसा कैसे ही घुमाना है, है ना। अब राउंड फाइव के बाद अगर आप घुमाओगे तो वापस सेम राउंड वन वाली सिचुएशन हो जाएगी। तो यहाँ पर भी आप क्रॉस चेक कर पाओगे टोटल कितने मैचेस हमने कैलकुलेट किए, दस मैचेस, तो दस ही मैच यहाँ पर होंगे। एंड है ना, बाय वाला आपने को काउंट नहीं करना है क्योंकि बाय वाला मैच हो ही नहीं रहा है। बाय मतलब तो वन को खेलना ही नहीं है यहाँ पे। तो इसमें क्या होता है, बेसिकली हर एक टीम को ही बाय मिल रही है। देन इसके बाद आगे बढ़ते हैं, Staircase मेथड भाई साहब सबसे सिंपल है, दुआ करना यही आए <laughs> एग्जाम में। तो इसमें आपको एक लैडर बनानी है, कोई बाय का झंझट नहीं है, इवन ऑड का झंझट नहीं है, नंबर ऑफ मैचेस का formula n into n minus one by two जो पहले भी था वही है। तो देखो इस तरह से एक Staircase बनता है यहाँ पर, और जो यहाँ पर जैसे पांच टीम है, है ना, तो राउंड इसमें एक कम रहेगा हमेशा। तो देखो यहाँ पर वन को हमने एक लाइन में फिक्स किया और बाकी जितनी भी टीम से उसके इससे मैच करवा दिए। फिर टू को फिक्स किया, अब देखो टू का मैच ऑलरेडी वन से हो चुका था इस वाले राउंड में, राउंड वन में, तो थ्री फोर फाइव, थ्री के बाद फोर फाइव, फोर के बाद फाइव, तो इस तरह से आपको बनाना है, है ना। एक बार आप सिक्स टीम्स का बना के देख लेना और फाइव टीम्स, फाइव का तो बना ही रखा है, फोर का भी बना के देख लेना, तो आपका बिल्कुल सॉलिड कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा ऐसे।
फिर इसके बाद बढ़ते अपन आगे। अब देखो लीग मेथड है, अब इसमें हम कैसे विनर निकालेंगे, तो फिर यहाँ पर आता है पॉइंट सिस्टम। इसमें दो तरह के मेथड है, ब्रिटिश और अमेरिकन। ब्रिटिश मेथड में क्या होता है कि जैसे अगर टीम जीतती है मैच तो दो पॉइंट उसको मिलते हैं, टीम अगर हार जाती है तो जीरो पॉइंट, और अगर टीम का मैच टाई हो जाता है तो वन पॉइंट मिलते हैं। जैसे आपने देखा ही होगा है ना, आईपीएल में फुटबॉल लीग्स जो भी होती है, हॉकी लीग्स होती है, तो उसमें पॉइंट दिए जाते हैं और लास्ट में पॉइंट टेबल में जो टॉप पे रहता है, है ना, हालांकि जनरली लीग्स में लीग कब नॉकआउट रहता है, जो टॉप पे दो टीमें रहती है उनका फिर नॉकआउट करवा देते हैं, और नॉकआउट नहीं करवाना है तो जिसके पॉइंट सबसे ज़्यादा वो जीता, ठीक है। और लास्ट में इसका फॉर्मूला हो जाएगा total number of points obtained divide by total possible point जितने हो सकते थे मैक्सिमम इन टू हंड्रेड, और इस तरह से वहाँ पर निकाल लिया जाएगा। ये बस आपको एक रफ आइडिया रहना चाहिए, यहाँ तक ना कभी क्वेश्चन आए हैं, ना आए थे, ना शायद ही आएंगे, ठीक है। तो रफ आइडिया के लीग का विनर कैसे फाइनली डिसाइड हो रहा है, तो इस पर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। ऐसे अमेरिकन मेथड में क्या होता है, इसका फॉर्मूला है matches won divide by total matches played into hundred. याद रहे तो ठीक, नहीं रहे तो भाई साहब और अच्छा है ना, कंफ्यूज नहीं होना है। अब आ जाती सबसे सिंपल चीज़ है, Intramural Extramural क्या होता है। तो Intramural मतलब होता है, ये दो शब्दों से बन के मिला हुआ है, है ना, इंट्रा प्लस म्यूरल। इंट्रा मतलब होता है विद इन और म्यूरल मतलब होता है वॉल। तो अगर कोई भी ऐसा टूर्नामेंट या कंपटीशन है जो कि एक स्कूल की दीवारों के बीच में हो रहा है, है ना, अब दीवारों के अंदर हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि उसमें सिर्फ उस स्कूल के लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो उसको बोलते हैं Intramural या, है ना, Intramural कॉम्पिटिशन्स बोलते हैं। अब इसका क्या फ़ायदा है कि हर एक स्टूडेंट को खेलने का मौका मिलता है, लीडरशिप क्वालिटी डेवलप होती है, कॉपरेशन की भावना आती है, और बच्चे थोड़ा सा पढ़ाई से हटकर भी स्पोर्ट्स की तरफ अपना ध्यान दे पाते हैं, that is recreation करवा कर पाते हैं। नेक्स्ट आ जाता है Extramural. तो वही दो शब्दों से मिलकर बना है, एक्स्ट्रा प्लस म्यूरल। एक्स्ट्रा मतलब होता है बाहर, आउटसाइड, और म्यूरल मतलब वॉल। तो जब कोई भी कंपटीशन आउटसाइड द वॉल, मतलब आपका जो कंपटीशन होगा वो अब बहुत सारे स्कूल से, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट से कंपटीशन हो सकता है, तो उसको बोलते हैं Extramural. इसका एग्जांपल आप लिख सकते हो CBSE के जो टूर्नामेंट होते हैं, तो बहुत सारे स्कूल्स के बच्चे वहाँ पर आते हैं ना, जो क्लस्टर टूर्नामेंट होते हैं, तो उसमें बहुत सारे स्कूल के बच्चे आते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या होगा, एक्सपीरियंस मिलेगा स्टूडेंट्स को, स्टैंडर्ड ऑफ स्पोर्ट्स फील होगा उनको और इम्प्रूव भी होगा, एक बेस बनेगा बच्चों का। देन उसके बाद स्पोर्ट्समैनशिप और भाईचारे की भावना आएगी, और नई क्या रूल्स है, नई क्या एडवांस टेक्निक्स है, उनका भी उनको वहाँ से ज्ञान होगा। देन लास्ट है अपने पास Community sports program, इनके क्या पर्पस बेनिफिट्स हैं, है ना। तो देखो वो Extramural Intramural, वहाँ से भी दो मार्क का क्वेश्चन आएगा, यहाँ से भी ज़्यादा से ज़्यादा दो मार्क का क्वेश्चन आएगा। तो अब जो कम्युनिटी में स्पोर्ट्स प्रोग्राम खेलते हैं, पहली बात तो हेल्थ को डेवलप करने के लिए होते हैं, और कुछ कुछ ऐसे प्रोग्राम्स रहते हैं जो कि स्पेसिफिक कॉज के लिए भी रहते हैं। तो जैसे Sports Day रहता है ना, तो Sports Day क्या रहता है, ये बेसिकली बच्चों की हेल्थ को इम्प्रूव करना और उनके अंदर एक ब्रदरहुड और फ्रेटर्निटी, है ना, देन उसके बाद स्पोर्ट्समैनशिप, लीडरशिप की भावना को डेवलप करना होता है।
देन उसके बाद Health Run क्या होता है? Health Run होता है बेसिकली आपका जिसमें आप किसी कॉज के लिए भागते हो, है ना। और यहाँ पर से कई बार फंड्स भी रेस किए जाते हैं, जैसे कैंसर अवेयरनेस के लिए फंड्स रेस किए जा रहे हैं। Then Run for Fun, मज़े के लिए दौड़ना, है ना, ये भी कई बार कॉज के लिए रहता है, जैसे बेटियों की एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए ये उसका कॉज है और सब लोग फन के लिए दौड़ रहे हैं, है ना, इसमें कोई पैसे इकट्ठे नहीं किए जा रहे हैं। Then Run for unity, एकता के लिए दौड़, तो जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हैं उनकी birth anniversary thirty first of October, Ekta Diwas है ना, उस दिन ये Run for unity कंडक्ट की जाती है ताकि पूरे देश के अंदर पीस और बिल्कुल एक सद्भाव का माहौल बना रहे। और Run for Specific Cause है ना, इसमें वही किसी स्पेसिफिक कॉज के लिए दौड़ना, जैसे एड्स के अवेयरनेस फैलाने के लिए, गर्ल चाइल्ड को एजुकेट करने के लिए, कैंसर अवेयरनेस के लिए, है ना, तो उसके लिए मैं यहाँ पर हो सकता है। एंड, uh, ये है अपने पास सारे टॉपिक्स। तो उम्मीद है आपको सारी चीज़ समझ में आ गई होगी और, uh, इनको आप ज़रूर से सॉल्व करना। कोई डाउट है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा।
तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो, तो उसको आप जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोज़ बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।